अब एक अलग आधार है कि रूपांतर अथवा विकार की दृष्टि से शब्द के कितने भेद होते हैं। रूपांतर, रूप बदलने के आधार पर, विकार माने चेंजिंग के आधार पर, उसमें विकार कुछ पैदा हो गया, अकॉर्डिंग टू deformation. Deformation माने रूप परिवर्तन, फॉर्म माने रूप, डिफॉर्म माने रूप बदल जाना। तो रूपांतर इसको भी देखते हैं। रूपांतर अथवा विकार के आधार पर, विकार की दृष्टि से, अकॉर्डिंग टू deformation, रूप परिवर्तन के आधार पर शब्द के भेद। इस तरह से दो भेद हैं इसके। पहला विकारी, विकारी है in which changes can be brought, ऐसे शब्द जिसमें चेंज लाए जा सकते हैं, परिवर्तन लाए जा सकते हैं। विकारी शब्द जिसमें लिंग, वचन, परिभाषा है इसकी, लिंग, वचन, कारक, प्रत्यय के अनुसार जिसमें परिवर्तन हो जाए, जिसके रूप में परिवर्तन हो जाए, जिसमें विकार उत्पन्न हो जाए, जिसमें चेंजिंग आ जाए, वो विकारी शब्द है। In which changes can be brought, जिन शब्दों में परिवर्तन लाए जा सकते हैं वो विकारी शब्द हैं। देखेंगे कौन-कौन से ऐसे शब्द हैं जिनमें हम परिवर्तन ला सकते हैं लिंग, वचन, कारक, प्रत्यय के आधार पर। दूसरा होता है अविकारी, ठीक इसके उल्टा, विकारी है अविकारी है, इसमें हम चेंजिंग नहीं ला सकते हैं, not undergoing a change, जो परिवर्तनशील नहीं है, जिसमें लिंग, वचन, कारक के अनुसार हम कोई परिवर्तन नहीं ला सकते हैं। इस अविकारी को हम अव्यय भी कहते हैं।
अव्यय अव्यय के माने जिसमें परिवर्तन न हो। तो ये दो तरह के शब्द रूपांतर के दृष्टि से होते हैं। अब विकारी शब्द कौन कौन से हैं? देखिएगा कि एक मैंने शब्द लिखा गाय। अब यदि बहुवचन में प्रयुक्त करना हो तो गायें गायें चर रही हैं, कुत्ते भौंक रहे हैं। ये संज्ञा शब्द है गाय। तो विकारी में है संज्ञा। संज्ञाओं में वचन के अनुसार, लिंग के अनुसार, कारक के अनुसार परिवर्तन लाया जा सकता है, इसलिए विकारी शब्द हैं। जैसे वह, और इसका बहुवचन बना दें तो वे लोग, परिवर्तन आ गया। कारक का चिन्ह कोई लगा दें तो उसने हो जाएगा, उसके लिए हो जाएगा, बदलता है। वह है उसने हो गया, उसके हो गया, उसका हो गया, उसकी हो गया। लिंग के अनुसार, कारक के अनुसार परिवर्तन हो रहा है। तो हम देख रहे हैं कि सर्वनाम में भी परिवर्तन हो रहा है, इसलिए यह भी विकारी है। राम एक अच्छा लड़का है, अच्छा, लेकिन सीता एक अच्छी लड़की है, इसमें भी परिवर्तन हो गया। अच्छा, अच्छी, बहुवचन में अच्छे, मतलब कि ये जो अच्छा विशेषण है इसमें भी परिवर्तन हो रहा है, तो ये अभी विकारी है विशेषण। वह पढ़ता है, वह पढ़ती है, वे लोग पढ़ते हैं, पढ़ता है, पढ़ती है, पढ़ते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, बहुवचन। तो क्रिया में भी परिवर्तन हो रहा है पढ़ना में, तो क्रिया भी विकारी है, इसमें बदलाव लाया जा सकता है लिंग वचन कारक के अनुसार। तो ये चार जो शब्द हैं ये विकारी शब्द हैं। अब इसकी अलग से चर्चा करेंगे हम। अंग्रेजी ग्रामर के अनुसार शब्द के पार्ट्स ऑफ स्पीच आठ होते हैं, उसमें चार यही है, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया। तो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया अध्याय के अंतर्गत जो जानने लायक चीज़ें हैं, जो परीक्षोपयोगी हैं, उनकी खासकर चर्चा करेंगे हम। जो व्यवहार में, लिखने में, पढ़ने में, बोलने के काम में आएगा, उनकी चर्चा करेंगे हम। जब संज्ञा चैप्टर की चर्चा करेंगे तो संज्ञा में जो भी उपयोगी होगा, उल्लेखनीय होगा, ध्यान देने लायक होगा, उसकी चर्चा करेंगे। अविकारी जो है इसको हम देखते हैं।
वह धीरे धीरे टहलता है। लड़की के लिए आएगा कि वह धीरे धीरे टहलती है। तो बालक पुल्लिंग के अनुसार बदला नहीं, स्त्रीलिंग के अनुसार। धीरे धीरे बालक के साथ भी और बालिका के साथ भी धीरे धीरे वे लोग धीरे धीरे जाते हैं, वचन के अनुसार भी नहीं बदला। तो कुछ ऐसे शब्द हैं जिनका रूप परिवर्तन नहीं होता है कारक लिंग वचन के अनुसार, जैसे धीरे धीरे तो धीरे धीरे क्रिया विशेषण है। इसका मतलब अविकारी में हो गया एक क्रिया विशेषण। क्रिया विशेषण। दूसरा होता है संबंध बोधक अव्यय कहलाते ही हैं। ये क्रिया विशेषण अव्यय है, अविकारी शब्द है। संबंध बोधक अव्यय, जो संज्ञा के साथ आकर के और अपना दूसरे शब्दों के साथ अर्थ बतलाता है, वो संबंध बोधक है। संबंध बोधक। आराम के लिए के लिए जिसको प्रीपोजिशन कहते हैं, ये एडवर्ब है अंग्रेजी का, और यह प्रीपोजिशन है संबंध बोधक। फॉर, ऑन, पर, इसे पेड़ पर चिड़िया बैठी है या पेड़ पर कौआ बैठा है, पेड़ पर कौवे बैठे हैं, ऊपर में कोई परिवर्तन नहीं आ रहा है, अविकारी शब्द है, अव्यय है, प्रीपोजिशन है, संबंध बोधक है। पेड़ पर कौआ, कौआ का संबंध पेड़ से बता रहा है, इसलिए संबंध वाचक अव्यय। तीसरा देखते हैं समुच्चय बोधक। समुच्चय बोधक का मतलब जोड़ता है दो को, जैसे और राम और श्याम की सीता और गीता, कि वे लोग और हम लोग, किसी के साथ आएगा और समुच्चय बोधक कंजंक्शन जिसको कहते हैं, एंड और बट, ये सब हैं। कहीं भी प्रयोग कीजिए, किसी के साथ भी प्रयोग कीजिए, कोई बदलाव नहीं आता है, इसलिए समुच्चय बोधक अव्यय है यह भी। और किंतु, परंतु, पर, लेकिन इस पर चर्चा अलग से करेंगे हम कि किंतु और परंतु में क्या अंतर है। किंतु, परंतु, पर और लेकिन, चारों का अर्थ होता है कि लेकिन कहाँ प्रयोग करेंगे किंतु का, और कहाँ प्रयोग करेंगे परंतु का, इसकी चर्चा करेंगे बाद में। किंतु स्वयं के कारण का बोध कराता है, मैं वहाँ नहीं जा सका, और परंतु बोध कराता है कि किसी और के कारण नहीं आ सका। मैं वहाँ आता किंतु मेरे सिर में दर्द था, ये मेरे ऊपर कारण निर्धारित करता है, इसलिए किंतु। मैं वहाँ आता लेकिन कोई सवारी नहीं मिली, पर कारण हो गया, दूसरा कोई कारण आ गया, इसलिए परंतु। मैं वहाँ आता परंतु कोई सवारी नहीं मिली, किंतु नहीं लगाएँगे वहाँ। तो पर, लेकिन, किंतु, परंतु कहाँ लगाएँगे लिखते समय इसको देखने वाले को भी प्रभावित करता है या किंतु परंतु का अंतर मालूम है। अब धड़ल्ले से जहाँ मन में आ रहा है किंतु लगा रहे हैं, परंतु लगा रहे हैं, तो ऐसे महत्वपूर्ण बिंदुओं पर हमारा ध्यान रहता है, इसकी चर्चा करते रहेंगे हम। और चौथा है विस्मयादि बोधक अव्यय, अविकारी शब्द। विस्मय यादि बोधक अव्यय या अविकारी शब्द, इंटरजेक्शन जिसको अंग्रेजी में कहते हैं। इंटरजेक्शन, प्रोजेक्शन, इंटर माने अंदर की भावनाओं का जो बाहर प्रक्षेपण करते हैं, इसलिए इंटरजेक्शन उसका नाम है। इंटरजेक्शन क्यों कहते हैं? और हिंदी में कहते हैं विस्मयादि बोधक, दोनों में कोई तालमेल नहीं है। विस्मय आदि, विस्मय, हर्ष, शोक आदि भावनाओं को प्रकट करने के लिए जिन शब्दों का हम प्रयोग करते हैं उनमें कभी भी कहीं कोई कारक वचन लिंग के अनुसार बदलाव नहीं आता है, इसलिए वो भी एक अविकारी शब्द है, अव्यय है। इंटरजेक्शन अंदर की भावनाओं का प्रोजेक्शन करते हैं हम। हाय मैं बर्बाद हो गया, हाय क्या है इंटरजेक्शन, विस्मयादिबोधक अव्यय है। अल्लाह, काश मैं राजा होता, काश, इंटरजेक्शन विस्मयादिबोधक अव्यय है।
तो अब ये जो चार वो विकारी शब्द, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, और चार अविकारी, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयाद बोधक, ये चार चार जो आठ हुए, यही अंग्रेजी ग्रामर के अनुसार शब्द के आठ भेद होते हैं। जब शब्द भेद की बात कर रहे हैं तो उत्पत्ति के आधार पर, व्युत्पत्ति के आधार पर, रूपांतरण के आधार पर अंग्रेजी ग्रामर के अनुसार ये आठ आते हैं। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयाद बोधक, noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction, interjection, ये जो आठ है पार्ट, पार्ट्स ऑफ स्पीच आठ, और यही संज्ञा, सर्वनाम, विस्मयाद बोधक, अव्यय तक रूपांतर की दृष्टि से चार चार भेद हुए, विकारी, अविकारी, अंग्रेजी ग्रामर के अनुसार आठ पार्ट्स ऑफ स्पीच। अब इन शब्द भेदों पर हिंदी में जितने शब्द आते हैं वो इन्हीं शब्दों के अंतर्गत हम ग्रामर के अंतर्गत अध्ययन करते हैं। संज्ञा का फिर सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, क्रिया विशेषण, उनका प्रयोग कहाँ किया जाता है, किन परिस्थितियों में किया जाता है, कैसे किया जाता है, ये सब देखना व्याकरण है। व्याक्रियन्ते शब्दा, व्युत्पाद्यन्ते शब्दा, शब्दों का अध्ययन ज्ञान ही तो व्याकरण है। तो आगे से अब हम देखेंगे कि संज्ञा क्या है और विस्तार से अध्ययन के बाद हम उस पर भी नजर डालेंगे कि परीक्षोपयोगी प्रश्न कैसे आते हैं इन पाठों से और किन किन परीक्षाओं में कब कब आए हैं, उनको भी देखेंगे कि सरलता से हल कर लेंगे हम। यदि विस्तार से कंसेप्शन क्लियर है तो इन पाठों से कहीं से भी प्रश्न किसी तरह से भी आवे, कोई दिक्कत नहीं है। धन्यवाद।